Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 8 SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 25 यानी कार्यपत्रक संख्या 25 को। आज की इस वर्कशीट में हम अपना पाठ हाशियकरण की समझ है वो हम जारी रखेंगे और इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि अल्पसंख्यक बहुसंख्यक क्या होते हैं और जो हाशियाई समाज है उसको हम कैसे विकास के रास्ते पर ला सकते हैं, यानी उनके विकास के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस आसान सी वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 25 यानी कार्यपत्रक संख्या 25 है। हमारा विषय सब्जेक्ट SST सामाजिक विज्ञान है और आज की दिनांक रहेगी 28 दिसंबर 2020। हाशियाकरण की समझ ये इस पाठ का दूसरा भाग है। अल्पसंख्यक और हाशियाकरण। अल्पसंख्यक कौन होते हैं? सबसे पहले तो हमें यह समझना जरूरी है कि अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक दो शब्द होते हैं। अल्पसंख्यक एक ऐसा समुदाय होता है जो धार्मिक या भाषाई संख्या की दृष्टि से बाकी आबादी के मुकाबले कम हो। ओके, यानी कि धार्मिक दृष्टि से हो सकता है, भाषाई दृष्टि से हो सकता है, तो जिसकी संख्या कम है वो अल्पसंख्यक है। ओके, हालांकि जरूर नहीं कि वो भाषाई या धार्मिक आधार पर ही हम अल्पसंख्यक है वो तय करें, वो किसी भी आधार पर हो सकता है। जिसकी संख्या कम हो वो अल्पसंख्यक है। मान लीजिए आप किसी स्कूल में पढ़ते हो और वो को एड स्कूल है, तो उसमें लड़कियों की संख्या लड़कों के मुकाबले अगर कम है तो लड़कियां अल्पसंख्यक है, लड़के बहुसंख्यक है। और जिसकी संख्या सर्वाधिक होती है उसको हम बोलते हैं बहुसंख्यक। ओके, जैसे हम दिल्ली का उदाहरण लेते हैं तो दिल्ली में हिंदी भाषी क्या है, वो बहुसंख्यक है, सर्वाधिक संख्या उनकी, और अंग्रेजी भाषी क्या होंगे, वो अल्पसंख्यक होंगे। यानी बहुसंख्यक एक ही होगा जिसकी संख्या सर्वाधिक होगी, अल्पसंख्यक बहुत सारे हो सकते हैं। अब दिल्ली में हिंदी भाषी के अलावा तमिल बोलने वाले, तेलुगु बोलने वाले, मलयालम बोलने वाले या पंजाबी बोलने वाले, बहुत सारी भाषा और बोलने वाले लोग भी हैं, लेकिन उनकी संख्या कम है हिंदी के मुकाबले, तो वो क्या होंगे, भाषा के आधार पर अल्पसंख्यक होंगे। तो समझ में आया कि अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक क्या होते हैं। तो अल्पसंख्यक एक ऐसा समुदाय जो धार्मिक या भाषाई संख्या की दृष्टि से बाकी आबादी के मुकाबले बहुत कम है। तो यहाँ पे सिर्फ इन्होंने धार्मिक या भाषाई संख्या की बात की है, हालांकि हम किसी भी आधार पर अल्पसंख्यक या बहुसंख्यक निश्चित कर सकते हैं। ये केवल संख्या का सवाल तक ही सीमित नहीं, बल्कि समुदाय के लोगों की सत्ता और संसाधनों तक पहुंच जैसे मुद्दे भी जुड़े होते हैं। साथ ही इन्हें अपने सामाजिक सत्र और संस्कृति को बनाकर रखना भी आवश्यक होता है और एक चुनौती भी होता है कि अल्पसंख्यक का मतलब सिर्फ ये नहीं कि उनकी संख्या कम है। कई बार कुछ देशों में ये समस्या बड़ी गंभीर समस्या होती है कि बहुसंख्यक समुदाय है वो अपनी संस्कृति के वर्चस्व के लिए, उसके दबदबे के लिए अल्पसंख्यक है उनकी संस्कृति के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश करता है। जैसे श्रीलंका की बात की जाए, श्रीलंका में क्या हुआ कि जो बहुसंख्यक समुदाय था, जो सिंहली भाषा बोलता था, उन्होंने तमिल भाषी जो लोग थे उन पर दबदबा जमाने की कोशिश की, उनकी भाषा को प्रतिबंधित करने की कोशिश की, उनकी भाषा के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश की। हालांकि हमारे देश में संविधान के अनुसार ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा देश है एक रंगीन बहुसंस्कृति वाला देश है, सांस्कृतिक विविधता वाला देश है। तो हमारे देश में हालांकि ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता, लेकिन कई बार जब शिक्षा का अभाव होता है तो ऐसी समस्या खड़ी हो जाती है। हमें बहुसंख्यक समुदाय की संस्कृति समाज और सरकार की अभिव्यक्ति को प्रभावित कर सकती है। कई बार ऐसा हो सकता है जो बहुसंख्यक समुदाय हो वो सरकार की नीतियों को प्रभावित कर सकता है। ऐसी सूरत में छोटे आकार वाले समुदायों की को घाटे की बात साबित हो सकती है, क्योंकि उनके लिए समस्या हो सकती है अगर एक ही संस्कृति को, एक ही धर्म को अगर बढ़ावा दिया जाए। हालांकि हमारे देश की बात करें तो धर्मनिरपेक्ष देश है, तो हमारे यहाँ पर कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मानने या ना मानने के लिए स्वतंत्र होता है। लेकिन जिन देशों में ऐसा नहीं होता वहाँ पर ये एक बड़ी समस्या होती है। संभव है इसी कारण छोटे समुदाय कई बार हाशिए पर भी चले जाते हैं। हो सकता है कि एक समुदाय है वो दबदबा बनाने की कोशिश करे और उसके कारण दूसरे जो समुदाय है वो पीछे रह जाते हैं। और यही तो हाशियाकरण है। हाशियाकरण मतलब जो समाज से अलग थलग रह जाएं, जो समाज से कट जाएं, जो समाज से पिछड़ जाएं, हाशियाकरण। हाशिया जैसे अपनी नोटबुक पे होता है, रजिस्टर के एक साइड में जो लाइन लगी होती है तो वो हाशिया होता है। ऐसे ही समाज में जब कुछ समुदाय, कुछ लोग अलग थलग रह जाएं, गरीबी के कारण, शिक्षा के कारण, अपनी संस्कृति के कारण, वो ये महसूस करें कि हम अलग हैं, हम पीछे रह गए, तो उसे बोलते हैं हाशियाकरण। तो अल्पसंख्यक होना इस कारण भी हाशियाकरण का शिकार हो सकते हैं। जैसे अपनी कक्षा में लगा लीजिए कि एक बच्चा आया जो मलयालम भाषा बोल रहा है और हमने उससे बातचीत करना या फिर अपने तौर तरीके बदल लिए उससे बातचीत करने के, तो क्या हुआ, हाशियाकरण हो गया उस बच्चे का, वो पीछे रह गया, अलग रह गया, उसको लग रहा है मैं अलग हूँ, तो ये हाशियाकरण होता है। ओके, तो हाशियाकरण है समस्या समाज से पैदा होती है और इसका समाधान भी समाज में ही होता है। ऐसे में अल्पसंख्यक समुदाय के बहुसंख्यक को बहुसंख्यक जो बहुसंख्यक समुदाय है उनके सांस्कृतिक वर्चस्व यानी दबदबे की आशंका आशंका से बचाने के लिए सुरक्षात्मक प्रावधानों की जरूरत पड़ती है। यानी कि ऐसी संभावना ना हो, इसके लिए किसकी जरूरत पड़ती है कि सुरक्षात्मक प्रावधानों की जरूरत पड़ती है। और इसीलिए हमारा जो संविधान है भारत की सांस्कृतिक विविधता की सुरक्षा, समानता और न्याय की स्थापना के लिए प्रतिबद्ध है। हमारे यहाँ पर काफ़ी सारे मौलिक अधिकार दिए गए, उनमें जैसे शोषण के विरुद्ध जो अधिकार दिया गया है कि अगर हमारा शोषण हो रहा है तो हम कानून की शरण ले सकते हैं। ऐसे ही जो सांस्कृतिक और धार्मिक अधिकार दिया गया है, मौलिक अधिकार दिया गया है, तो वो भी सांस्कृतिक और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, तो वो भी इसीलिए दिया गया है ताकि कोई भी एक समुदाय है वो दूसरे समुदाय के ऊपर अपना दबदबा ना जमा पाए।
कानून को कायम रखने और मौलिक अधिकारों को साकार करने में न्यायपालिका की भूमिका अहम होती है। न्यायपा-, न्यायपालिका है यानी कोर्ट है, वो सुनिश्चित करते हैं कि ऐसा भेदभाव समाज में ना होने पाए। अगर किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो वह अदालत में जा सकता है। तो ये तो बात हुई कि अल्पसंख्यक क्या होते हैं, बहुसंख्यक क्या होते हैं और हमारे संविधान में ऐसा क्या प्रावधान किया गया है कि अल्पसंख्यक है वो हाशिए पर ना जा पाए। अगर हम धार्मिक दृष्टि से अल्पसंख्यक बहुसंख्यक की बात करें तो हमारे देश में हिंदू धर्म है वो बहुसंख्यक है और बाकी सभी अल्पसंख्यक में आते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति हर जगह नहीं होती, राज्य के अनुसार स्थिति है वो अलग-अलग होती है। जैसे पंजाब की बात करें तो पंजाब में सिख धर्म है वो बहुसंख्यक कहलाएगा और बाकी सभी धर्म अल्पसंख्यक होंगे। तो ऐसा ही ये राज्य के अनुसार अलग-अलग हो सकता है। लेकिन कहीं पर भी किसी विशेष धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोग को अगर दबदबा बनाने की कोशिश करते हैं तो इसके लिए कानून की शरण ली जा सकती है। यानी समानता सुनिश्चित करने के लिए हमारा संविधान है वो तत्पर है, तैयार है, प्रतिबद्ध है। अब हम कुछ उदाहरण लेते हैं कि अल्पसंख्यक समुदाय है वो कैसे प्रभावित हो सकता है, जैसे मुस्लिम समुदाय और हाशियाकरण। भारत की 2011 की जो जनगणना है, हर 10 वर्ष के बाद जनगणना होती है। कितने वर्ष के बाद? हर 10 वर्ष के बाद जनगणना होती है। उसके अनुसार मुसलमानों की संख्या है वो हाशियाई समुदाय माना जा सकता है। यानी कि संख्या के आधार पर हाशियाई नहीं होता। यहाँ पे जो लिखा गया ये जो कंटेंट है उसमें कहीं शायद गड़बड़ी है कि 2011 की जनगणना के अनुसार मुसलमानों की जो संख्या, मुस्लिम समुदाय की संख्या है वो अल्पसंख्यक मानी जा सकती है। विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी के अनुसार मूलभूत सुविधाओं, साक्षरता और सरकारी नौकरियों के हिसाब से उनकी स्थिति दूसरे समुदाय के मुकाबले कमजोर है। हालांकि इसी जनगणना के अनुसार जो कुछ तथ्य इकट्ठे किए गए तो उसमें यह भी पता चल रहा है कि मूलभूत सुविधाओं में जो मुस्लिम समाज है वो पिछड़ा हुआ है, शिक्षा के मामले में पिछड़ा हुआ। और अगर शिक्षा के मामले में मुस्लिम समुदाय की बात की जाए तो उसमें जो महिलाएं हैं वो और भी अधिक पिछड़े हुए हैं। तो इसमें अलग थलग रह गए ना। अब जब शिक्षा नहीं है, सुविधाएं नहीं है, शिक्षा नहीं है, शिक्षा नहीं है तो सरकारी नौकरियां नहीं है, उसमें कम हिस्सा है। तो इसलिए ये समुदाय, हम ये कह सकते हैं कि मुस्लिम समुदाय वो हाशिए पे चला गया। तो अब ये समस्या कहाँ से जुड़ी हुई है? सुविधाओं से, शिक्षा से जुड़ी होती है और उससे जुड़ी हुई यहाँ से पिछड़ेपन का एक शुरुआत हो जाती है कि हम पीछे रह जाते हैं। और ये पीछे रह जाना, अलग थलग रह जाना, यही तो हाशिया करना है। तो ये जो स्थिति है वो मुस्लिम समुदाय में दूसरे समुदायों की तुलना में कमजोर रही है। माननीय न्यायमूर्ति राजेंद्र सच्चर की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई थी, 2005 में उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि विभिन्न सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक संकेतकों के हिसाब से जो मुस्लिम समुदाय की स्थिति है वह अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जैसे हाशियाई समुदायों से मिलती जुलती है। जैसे एसटी और एससी वर्ग है तो वो भी हाशियाई समुदाय में शामिल होते हैं, क्योंकि शिक्षा का सत्र है वो अपेक्षाकृत कम रहा है, संसाधनों का तक पहुंच है अपेक्षाकृत कम रही है, ज़मीनी कम है, और ऐसे ही सरकारी नौकरियों की बात की जाए तो उसमें भी हिस्सेदारी कम रही है। हालांकि 2005 से 2020 तक की बात करें तो बहुत कुछ बदला भी है, बाकी समुदाय है वो भी आगे आ रहे हैं, शिक्षा को लेकर के जागरूकता बढ़ी है। लेकिन उस समय की बात की जाए तो मुस्लिम समुदाय वो हाशियाई समुदायों में उनको गिना जा सकता है, क्योंकि अभी भी साक्षरता दर में, सरकारी नौकरियों के आधार पर या संसाधनों तक पहुंच के आधार पर समुदाय जो समाज है वो पिछड़ा हुआ है। दूसरे अल्पसंख्यकों की तरह मुस्लिम जो समुदाय उनके रीति रिवाज, उनके व्यवहार मुख्य धारा के मुकाबले अलग होते हैं। हालांकि किसी भी धर्म के या किसी भी समुदाय के अपने अपने रीति रिवाज होते हैं जो एक दूसरे से अलग होते हैं। इसी कारण हमारा जो समाज है वो ज़्यादा रंगीन दिखाई देता है, क्योंकि हम अलग होते हुए भी एक होते हैं। सब नहीं, लेकिन कुछ जो मुस्लिम समुदाय है उसमें कुछ लोग बुर्का, लंबी दाढ़ी या फेस टोपी का चलन दिखाई देता है और बहुत सारे लोग सभी मुसलमानों को इन्हीं निशानियों से पहचानते भी हैं। इसी कारण अक्सर उन्हें कई बार गलत नज़र से, अलग नज़र से देखा जाता है और यही सोच उनके साथ गलत व्यवहार करने का या भेदभाव का बहाना बन जाता है। कभी-कभी यही पूर्वाग्रह घृणा या हिंसा को जन्म देता है कि कई बार हम संस्कृति में अलग होते हैं, जो कि सामान्य बात है, हम अलग होते हैं, अलग होते हैं उसके कारण पूर्वाग्रह यानी कि हमारी सोच है, हम कुछ अलग तथ्यों से इस चीज़ को जोड़ लेते हैं। कब जोड़ते हैं? जब हमारी शिक्षा का सत्र अच्छा ना हो, क्योंकि जो शिक्षित लोग हैं वो तो नहीं जोड़ पाते, क्योंकि जो शिक्षित नहीं होते वहाँ पर ऐसी घटनाएं घटित होती है कि हम पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाते हैं। जैसे हम गांव के लोगों के बारे में ये सोचते हैं कि गांव के लोग तो अनपढ़ होंगे, गंवार होंगे, ये तो साफ सफाई नहीं रखते हैं, ऐसा पूर्वाग्रह शहर में दिखाई देता है। तो ये जो पूर्वाग्रह ऐसा नहीं होता वास्तव में, तो ऐसा होता नहीं है, लेकिन कुछ लोग जोड़ लेते हैं जहां पर क्या होता है, जिनकी शिक्षा अच्छी ना हो वो लोग जोड़ लेते हैं। तो इसी से हाशियाकरण को जन्म मिलता है। यानी हाशियाकरण में सिर्फ ये नहीं कि आर्थिक तौर पर पिछड़ापन, सिर्फ सामाजिक तौर पर पिछड़ापन, बल्कि हाशियाकरण में यह भी है कि जब लोगों को अलग थलग समझा जाता है या लोगों को लगता है कि हम अलग थलग हैं, तो वो भी हाशियाकरण है। तो अलग रीति रिवाज के कारण भी कई बार हाशियाकरण की समस्या है वो उत्पन्न हो जाती है समाज में। अब हम निष्कर्ष की बात करें कि हाशियाकरण की समस्या है, इसका निपटारा कैसे हो सकता है। तो हाशियाकरण का संबंध जो है, शुरुआत जो होती है वो होती है अभाव से, यानी संसाधनों का अभाव, पैसे का अभाव, धन का अभाव, या पूर्वाग्रह से भी होती है कि हमने किसी के बारे में सोच विकसित कर ली, सोच विकसित कर ली। जैसे हमने लड़कियों के बारे में समाज ने सोच विकसित कर ली कि पढ़ के क्या करेंगे, ऐसी सोच जो पहले होती थी अब वो दूर हो रही है, तो उसके कारण हाशियाकरण हुआ है लड़कियों का, महिलाओं का। ऐसे ही गांव के लोगों के बारे में सोच विकसित कर ली, ऐसे हमने किसी समुदाय के बारे में सोच विकसित कर ली, तो ये हाशियाकरण का एक कारण होता है अभाव से, पूर्वाग्रह के कारण जो हमारी सोच है उसके कारण, या फिर शक्तिहीनता के एहसास से जुड़ा है। जब हमें लगता है कि हम कमजोर हैं, हम पीछे रह गए, तब भी वो हाशियाकरण की समस्या है, जैसे आदिवासियों के साथ है। हमारे देश में दलित भी इसी तरह का एक समुदाय है जो हाशियाकरण से क्या रहा है, उस दायरे में रहा है। हालांकि अब काफ़ी हद तक उस हाशियाकरण की समस्या से बाहर आ गया है। हाशियाकरण से कमजोर सामाजिक हैसियत ही पैदा नहीं होती, बल्कि शिक्षा या अन्य संसाधनों तक पहुंच भी कई बार बराबर नहीं मिल पाती। जैसे हम बात करें गरीबी, एक कारण है हाशियाकरण का। बाहर कैसे निकलें? शिक्षा एक जादू होता है शिक्षा। अगर हम शिक्षा की तरफ बढ़ेंगे तो हाशियाकरण से बाहर निकलने में हमें मदद मिलती है। तो ऐसे ही समुदायों ने अब शिक्षा का महत्व समझा है, जिसके कारण हम समानता की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके बावजूद हाशियाई समुदायों का जीवन भी बदला जा सकता है, बदलता है और बदल रहा है। आदिवासी समुदाय है वो मुख्य धारा में जुड़ रहे हैं क्योंकि शिक्षा का प्रसार हुआ है, जागरूकता बढ़ी है, वैसे ही अपने अधिकारों के लिए वो उठ खड़े हुए हैं। हाशियाई समुदाय अपनी सांस्कृतिक विशेषता बनाए रखना चाहते हैं, साथ ही अधिकारों और विकास व अन्य अवसरों में बराबरी का हिस्सा चाहते हैं, जो कानून के द्वारा दिया गया है, सुनिश्चित किया जाता है। अगर कहीं पर भी इस प्रकार का भेदभाव होता है तो हम कानून की शरण ले सकते हैं और उम्मीद है जल्द ही हम सब एक होने वाले हैं, हम सब बराबरी पर आने वाले हैं। क्योंकि जैसे जैसे शिक्षा बढ़ रही है वैसे वैसे हमारी सोच है वो विकसित हो रही है, वैसे वैसे हम समझ रहे हैं कि ये जो सामाजिक असमानता या सांस्कृतिक असमानता है वो ज़रूरी होता है, क्योंकि हम एक दूसरे के जैसे नहीं हो सकते, हम एक दूसरे से अलग होते हैं, लेकिन हमारे विचार हैं वो हमेशा एक रहते हैं। तो चलिए हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। आज की इस वर्कशीट में चार आसान से प्रश्न दिए गए, इसके साथ साथ एक एक्टिविटी भी दी गई है कि हाशियाई लोगों से संबंधित आप कोई एक चित्र है वो बना सकते हैं अगर बनाना चाहें तो। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ेंगे। आज की इस वर्कशीट में चार क्वेश्चन दिए गए। पहला जो प्रश्न दिया गया कि अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक में क्या अंतर है। तो अल्पसंख्यक एक ऐसा समुदाय जो धार्मिक या भाषाई संख्या की दृष्टि से बाकी आबादी के मुकाबले कम हो तो उसे बोलते हैं अल्पसंख्यक, यानी जिसकी संख्या कम हो उसे बोलते हैं अल्पसंख्यक। जैसे भाषा के आधार पर कह सकते हैं, धार्मिक आधार पर कह सकते हैं, ओके। और बहुसंख्यक क्या है? एक ऐसा समुदाय जिसकी संख्या सर्वाधिक हो वो होगा बहुसंख्यक। उदाहरण आप दे सकते हो, जैसे दिल्ली में हिंदी भाषी है वो बहुसंख्यक है और अंग्रेजी भाषी लोग अल्पसंख्यक है। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया कि अल्पसंख्यकों की सुरक्षा क्यों जरूरी है। तो अल्पसंख्यकों की सामाजिक विविधता, समानता और न्याय के लिए सुरक्षा जरूरी है कि उनकी सामाजिक विविधता वो बनी रहे, समानता, सब एक बराबर हो या कहीं पर अन्याय ना हो, उसकी सुरक्षा, उसके लिए क्या जरूरी है? सुरक्षा जरूरी है, कानूनी प्रावधान है वो जरूरी है। तीसरा प्रश्न दिया गया कि किसी समुदाय के लोग हाशियाई समुदाय के लोग कैसे बन जाते हैं। किसी समुदाय के लोग शिक्षा की कमी, सांस्कृतिक विविधता, गरीबी, संसाधनों तक असमान पहुंच आदि के कारण हाशियाई समुदाय के लोग बन जाते हैं, यानी कि शिक्षा में पिछड़ गए, सांस्कृतिक तौर पर अगर अलग दिखते हैं या गरीबी के कारण है या संसाधनों तक पहुंच नहीं है, जैसे जमीन वगैरह नहीं है, भूमि नहीं है, तो इसके कारण वो पीछे रह जाते हैं और हाशियाई समुदाय बन जाते हैं। उसके बाद चौथा प्रश्न दिया गया कि हाशियाई लोगों का विकास कैसे संभव हो सकता है, हमें ये बताना है। तो हाशियाई लोगों का विकास कैसे संभव हो सकता है, इससे संबंधित हमें कुछ सुझाव देने। तो शिक्षा के प्रचार प्रसार द्वारा संभव हो सकता है। दूसरा, रोजगार के अवसर बढ़ाए जाएं, उन विशेष जो समुदाय जो पिछड़े हैं उनके लिए विशेष रोजगार के अवसर है वो क्रिएट किए जाएं, पैदा किए जाएं। और तीसरा, मूलभूत सुविधाएं बेहतर करके, जैसे शिक्षा की सुविधा है, चिकित्सा की सुविधा है, उन इलाकों में विशेष तौर पर परिवहन की सुविधा है, संचार की सुविधा है, प्रशिक्षण की सुविधा है, ऐसी सुविधाएं भी अगर बढ़ाएंगे, जैसे आदिवासी इलाकों में बढ़ रही है, तो ऐसी सुविधाएं बढ़ती है तो आगे बढ़ने के मौके ज़्यादा मिलते हैं, आगे बढ़ना आसान होता है। तो ये तीन तरीके हैं जिनसे आशियाई लोगों का विकास संभव हो सकता है। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ ये वर्कशीट आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वर्कशीट आपको सही से समझ में आई है, अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और हाँ, एक छोटा सा कमेंट भी जरूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.